अस्सलाम वालेकुम student, I hope all are fine. I am the teacher of class 1. Today we learn science subject and the topic is air. Now open your book from page 83. ये है हमारा activity zone. First of all हम जो रीड करेंगे वो है हमारा जो आज का काम है वो पहले तो हम देखेंगे कि एक्टिविटी जोन, ठीक है, एक्टिविटी हमारी कौन सी है, विंड डिटेक्टिव, ठीक है। Go to an open area, hold the paper streamer in your hand and run fast. Did your streamer move? If yes, how was it moving? Find out if the wind is blowing the streamer. कि आप लोग एक ओपन एरिया में जाते हैं, आप लोगों ने एक स्ट्रीमर पकड़ा हुआ है, ठीक है, हाथ में, ये जो आप देख रहे हैं ना ये स्ट्रीमर है, ठीक है। उसके बाद पेपर स्ट्रीमर होता है ये। आप लोग उसको जब यानी कि बाहर जाके भागोगे तो आप लोग देखोगे कि पीछे आपका स्ट्रीमर मूव कर रहा है कि नहीं। अगर तो वो मूव कर रहा है तो वो किसकी वजह से मूव कर रहा है, एयर की वजह से, ठीक है। अगर तो विंड होगी तो वो मूव करेगा, अगर विंड नहीं होगी तो वो मूव नहीं करेगा। Do you think the air around you will move the paper streamer? क्या आप लोग को लगता है कि जो आप लोगों का स्ट्रीमर मूव कर रहा है वो हवा की वजह से कर रहा है? लाइक हम लोग इसकी एक और एग्जांपल लेते हैं। आप लोग, अ, हवा में देखते हैं कि पतंग उड़ रही होती है, बच्चे जो होते हैं वो पतंग काइट्स जो होती हैं वो उड़ा रहे होते हैं। तो जो वो काइट्स जो उड़ती हैं वो किस वजह से उड़ती हैं, हवा की वजह से। अगर तो हवा होगी तो पतंग उड़ेगी, अगर हवा नहीं होगी तो पतंग कैसे उड़ सकती है। तो ये आप लोगों की एक्टिविटी है। आप लोगों ने पेपर स्ट्रीमर लेने हैं, पेपर स्ट्रीमर बनाने हैं और आप लोगों ने भागना है। अगर तो आप लोगों का पेपर स्ट्रीमर मूव करेगा तो वो किसकी वजह से मूव करेगा, हवा की वजह से। Now going to the next, what are anemometer. Anemometer क्या है, ठीक है, हम लोग एनेमोमीटर की करेंगे कि ये एनेमोमीटर है क्या। एनेमोमीटर होता है हवा को दरियाफ्त करने वाला आला या उसकी जो स्पीड होती है उसको मेजर करने वाला। Like anemometers are use to measure wind speed. Anemometer जो होता है वो विंड की जो स्पीड होती है उसको मूव मेजर करने वाला आला होता है। ना make an anemometer, look at the diagram, what is this anemometer. आप लोगों ने इसकी जो प्रैक्टिस है वो अपनी रफ नोटबुक के ऊपर करनी है कि ये आप लोगों ने इसका जो है डायग्राम अपनी नोटबुक के ऊपर बनानी है, ठीक है। What are anemometers? Anemometers are use to measure wind speed, ठीक है। Anemometers are use to measure wind speed. क्या आप लोगों ने इसकी डेफिनेशन करनी है, इसका आंसर जो है वो लिखना है नोटबुक के ऊपर और इसको आप लोगों ने रीड भी करना है, लर्न करना है। Now turn your next page, page 84।
Look at recap zone. Recap zone कि हम लोगों ने जो पीछे टॉपिक हमारा जो लेक्चर था हम लोगों ने वो पढ़ा था ना, वो क्या था? Do you remember about the air around us. क्या आप लोगों को पता है कि हवा जो हमारे इर्द गिर्द है वो क्या है? Use the mind map to help you, कि आप लोग एक मैप बनाएं जो आप लोगों को हेल्प करेगी कि आप लोगों ने पीछे क्या पढ़ा था। हमारा जो पिछला लेक्चर था वो एयर के बारे में था। तो सबसे पहले हम लोग मैप बनाएंगे, हम लोग ड्रा करेंगे एयर अराउंड अस। और हमारा जो फर्स्ट स्टेप है वो क्या है? Living things need air to live. ज़िंदा चीज़ों को यानी कि जो जानदार चीज़ें होते हैं उनको ज़िंदा रहने के लिए हवा की ज़रूरत होती है। हमारा नेक्स्ट स्टेप है gliders and sail boats move because for of moving air, कि जो ग्लाइडर्स और सेल बोट्स होती हैं उनको भी हरकत करने के लिए हवा की ज़रूरत होती है। And the next step is moving air is known as wind, कि जो मूविंग एयर होती है वो क्या कहलाती है? विंड कहलाती है। The next step is fast and strong winds are called storms, कि जो हमारी फास्ट स्ट्रॉन्ग यानी कि जितनी भी हवाएं होती हैं उनको हम लोग क्या कहते हैं, वो स्टॉर्म का बायस बनती हैं। ठीक है, आप लोगों ने ये पीछे क्वेश्चंस किए हुए हैं, तीन क्वेश्चंस थे हमारे और वही उन्होंने रिकैप कर दिया है। आप लोगों ने अपनी जो नोटबुक है उसके ऊपर आप लोगों ने ये मैप बनाना है और मैप में आप लोगों ने शो करना है कि आप लोगों ने पीछे क्या-क्या पढ़ा है। Now next vocabulary zone. Do you remember these new words? क्या आप लोग जानते हैं कि न्यू वर्ड्स कौन से हैं? Next breathe, to take air into the lungs. ये हम लोग क्वेश्चन भी कर सकते हैं कि what do you remember these new words? Breathe, to take air into the lungs, यानी कि जो ब्रीथ है वो हम लोग जो सांस लेते हैं, हम लोग हवा जो है वो अपने फेफड़ों के अंदर लेकर जाते हैं। ये आप लोगों ने डिफाइन भी आप लोगों को आ सकती है कि ब्रीथ के बारे में। तो अगर आप लोगों को डिफाइन आती है ब्रीथ तो आप लोग क्या उसके सामने लिखेंगे, to take air into the lungs. The next wind, wind की जो है वो क्या है, मूविंग एयर। तो इसका हमारे हमने पीछे क्वेश्चन भी पढ़ा था, what is wind. Moving air is known as wind. तो ये हमारा क्वेश्चन भी हो सकता है, डिफाइन में भी आ सकता है। आप लोग इसका ये शॉर्ट आंसर भी लिख सकते हैं। उसके अलावा अगर हम लोगों ने पीछे फुल किया तो आप लोग फुल ही करें, moving air is known as wind. तो ये आप लोगों के टू डेज़ के असाइनमेंट है। आप लोगों ने अपना काम कंप्लीट करना है। फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोगों ने ये मैप बनाना है, मैप करना है। मैप बनाने के बाद आपने उसका रिकैप करना है कि आप लोगों ने पीछे क्या-क्या पढ़ा था। उसके अलावा आप लोगों की ये टू डिफाइंस है, हम लोगों ने एनीमोमीटर्स के बारे में पढ़ा है। एनीमोमीटर की आप लोगों ने क्वेश्चन करना है और उसकी डायग्राम बनानी है। और इसके अलावा अगर आप लोगों को कुछ समझ नहीं आती है तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, जो हमारा नीचे दिया गया नंबर है। और ये आप लोगों की टू डेज़ की असाइनमेंट है। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।